बेगम, मैं आपकी बर्थडे में आपको ये आईफोन गिफ्ट करना चाहता हूँ।
इसकी मुझे ज़रूरत नहीं है।
अस्सलाम वालेकुम। तीन से चार एक्सरसाइज बता रहा हूँ belly fat की। जैसा मैं हमेशा कहता हूँ कि रोज़ाना डिफरेंट एक्सरसाइज करें। अगर आप एक ही एक्सरसाइज को रोज़ाना पकड़ के बैठे रहेंगे तो बेली में से फैट रिड्यूस होना खत्म हो जाएगा। इवन के बॉडी की कोई भी एक्सरसाइज हो, आपको डिफरेंट एक्सरसाइज करनी पड़ती है। एक्सरसाइज नंबर वन, तीन से चार एक्सरसाइज नोट कीजिएगा। आपको इसमें फुटबॉल की जरूरत पड़ेगी, इसमें हैंड बैग नहीं चाहिए। जैसे लास्ट टाइम मैंने कहा था अगर फुटबॉल ना हो तो हैंड बैग भी चल जाएगा, क्योंकि वो हाथों से ग्रिप कर रहा था, लेकिन ये टांगों से ग्रिप करना है आपने, अपने टांगों के बीच में फंसाना है, इसको ग्रिप करना है और जिस तरह इस तरीके से नीचे गिरना नहीं चाहिए। आपने कर लिया। उसके बाद अपर बॉडी को होल्ड रखना है, पूरा लेटना नहीं है आपने। अपर बॉडी ऊपर की तरफ, टांगें बिल्कुल सीधी, फुटबॉल फंसाया हुआ है और आपने लेग रेजिंग करनी है, लाइक वन, स्लो, नीचे स्लो लेके आना है और ज़मीन को टच नहीं करना आपने अपने पाँव। टू, मुश्किल चीज़ है लेकिन होल्ड रखिएगा अपर बॉडी को। थ्री, फोर, फाइव, इसके आपने ट्वेंटी रैप्स लगाने हैं। ये देखिए मैंने होल्ड रखा हुआ है इसको, शुरू में गिर जाएगा कोई बात नहीं, जितनी बार गिरेगा दोबारा फंसा के, इजी है, बहुत इजी है, फंसा के आप कर सकते हैं। टांगे सीधी रखनी, जिससे कि दोबारा रिवाइंड कीजिएगा अगर समझ ना आए तो। दूसरी एक्सरसाइज नोट कीजिएगा, आपने अपनी जो अपर बॉडी है वो होल्ड रखनी है ऊपर की तरफ, मतलब इस तरीके से, नीचे फुल नहीं जाना आपने, अपनी कोहनियों के जरिए, बाजू के जरिए अपर बॉडी होल्ड रखनी है और क्या करना है, bicycle crunches, one two three four five six seven eight nine ten. आपने इसको ट्वेंटी रैप्स लगाने, ट्वेंटी ना लगे तो टेन लगा लें, मतलब कि टेन सेकेंड काउंट करने जैसा मैंने काउंट किए हैं। और तीसरी एक्सरसाइज नोट कीजिएगा, ये बड़ी मुश्किल एक्सरसाइज है और लेकिन कोई भी मुश्किल चीज़ हो प्रैक्टिस करने से हर चीज़ आसान हो जाती है। तीसरी एक्सरसाइज नोट कीजिएगा, हमने की थी एल्बो प्लैंक, ये एल्बो प्लैंक नहीं, प्लैंक तो है पर एल्बो नहीं है। एल्बो प्लैंक हम करते हैं यूँ, वो चौथी एक्सरसाइज में आएगी। ये आएगी आपकी तीसरी एक्सरसाइज जो है, आपने अपनी बॉडी को जो बॉटम है उसको ऊपर की तरफ लिफ्ट करना है तो ऑटोमेटिकली, और हाथों को थोड़ा सा फैला के रखना है, हाथों को थोड़ा सा फैला के रखिएगा, यूँ नहीं फैला के रखिएगा, हाथों को फैला के रखिएगा और अपनी बॉटम को थोड़ा ऊपर कीजिएगा। और इस टाइम सारे के सारा जो प्रेशर है वो मेरे बेली में जा रहा है। होल्ड रखिएगा ट्वेंटी सेकेंड तक, वन टू थ्री फोर, यानी कि ट्वेंटी सेकेंड मैंने होल्ड रख लिया। इधर ही विदाउट एनी रेस्ट आपने चौथी एक्सरसाइज लगानी है, elbow plank, one two three four.
ये हुआ सारा एक सेट। ये जो चार एक्सरसाइज मैंने आपको बताई है, ये पूरा एक एक्सरसाइज हो गई है। चार सेट लगाए ना आपने, इस कंप्लीट एक्सरसाइज हो गई है। दस सेकंड का रेस्ट लीजिएगा और जितना आपने ये सारा कुछ किया है, twenty second, twenty second, twenty reps, ten reps, इसको दोबारा रिपीट कीजिएगा। दस सेकंड के रेस्ट के बाद फिर रेस्ट लीजिएगा दस सेकंड का, फिर रिपीट कीजिएगा, फिर रेस्ट लीजिएगा, फिर रिपीट कीजिएगा, फिर रेस्ट, फिर रिपीट। इस तरह ये पाँच दफ़ा आप करेंगे, यानी कि एक घंटे के अंदर या पौने घंटे में आपने ये पाँच दफ़ा एक्सरसाइज करनी ही करनी है और तभी फ़र्क पड़ेगा जाके आपको। अगर आप रोज़ाना सिर्फ दस मिनट एक्सरसाइज करेंगे, पंद्रह मिनट एक्सरसाइज करेंगे तो फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इन्फॉर्मेशन चाहिए तो फॉलो ज़रूर कीजिएगा।
बेगम, मैं आपको आपकी बर्थडे पे ये आईफोन गिफ्ट करना चाहता हूँ।
इसकी मुझे बिल्कुल ज़रूरत नहीं है।
इसकी ज़रूरत नहीं तो फिर आपको क्या चाहिए?
इसके बदले आप मुझे सोने के कड़े गिफ्ट कर दें।
लेकिन लोग इसके कैमरे के लिए मरे जा रहे हैं कि कमाल का रिजल्ट है कैमरे का।
ज़िंदगी रियल लाइफ में गुज़रती है, अच्छे फ़ोन से नहीं गुज़रती।
तो क्या अगर ये गिरता है तो इसके बेकार हो जाएगा?
हाँ जी, बिल्कुल।
तो सोने के कड़े आप क्या करेंगी?
वो कभी हमारे बुरे वक्त में भी काम आ सकते हैं।
यानी कि अगर दस साल बाद वो सोने के कड़े आप निकालेंगे तो वो हमारे काम आ सकते हैं हमारे बुरे वक्त में, या उसी की प्राइस, उसी प्राइस में बिक सकते हैं। और ये अगर एक दफ़ा गिर गया तो उसकी कोई इतनी ख़ास वैल्यू नहीं रहेगी, बल्कि इतना ही खर्चा हो जाएगा जितने का लिए है। तो थिंक अबाउट इट।